नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं राजस्थान के भौतिक भागों के बारे में। तो दोस्तों, राजस्थान को चार भौतिक भागों में बांटा गया है। पहला भाग है पश्चिमी रेतीला मैदान, दूसरा भाग अरावली पर्वतीय प्रदेश, तीसरा है राजस्थान का पूर्वी मैदानी भाग और चौथा है दक्षिण पूर्वी हाडौती का पठार। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं पश्चिमी रेतीला मैदान के बारे में, जिसे पश्चिमी शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश भी कहा जाता है। पहला पॉइंट है, यह राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भूभाग है, यानी राजस्थान के क्षेत्रफल का कुल इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भूभाग है वो पश्चिमी शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश कहलाता है। दोस्तों आगे हैं, इसका विस्तार राजस्थान के बारह जिलों में है। तीसरा है, इस इसका विस्तार उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम की ओर है और चालीस प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है, यानी इसमें कुल चालीस प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। अगला है, वह पश्चिमी रेतीले मैदान की कुल लंबाई 640 किलोमीटर है और चौड़ाई 300 किलोमीटर है। संपूर्ण विस्तार एक लाख पचहत्तर हज़ार किलोमीटर है। दोस्तों आगे है, पश्चिमी रेतीले मैदान की प्रमुख घास सेवण व गामण है। जैसलमेर जिले के जन शून्य क्षेत्र में स्थानांतरित बालू का स्तूपों को स्थानीय भाषा में दरियण कहा जा दरियण कहा जाता है या दरियण कहते हैं। थार के मरुस्थल का क्षेत्रफल तेईस दो लाख तैंतीस हज़ार सौ किलोमीटर है, तो राजस्थान का कुल क्षेत्रफल का तीन बटा पाँच भाग है। अगला है, वह थार मरुस्थल को स्थानीय भाषा में थली कहते हैं, जो ग्रेट पेलियो आर्कटिक अफ्रीकन मरुस्थल का पूर्वी भाग है। यह तैंतीस सागर के अवशेष हैं और महासागरों के अवशेषों के रूप में यहाँ खारे पानी की झीलें पाई जाती है। इस क्षेत्र के अवसादित चट्टानों के जमाव के कारण पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस की अच्छी संभावना है। अगला है, वर्षा के आधार पर पश्चिमी रेतीला मैदान के दो मैदान को दो भागों में बांटा गया है। तो पहला है शुष्क रेतीला मैदान और दूसरा है अर्ध शुष्कीय रेतीला मैदान। तो दोस्तों पहले हम बात करते हैं शुष्क रेतीले मैदान के बारे में। तो इस भाग में वर्षा की कमी के कारण रेत के ऊंचे ऊंचे टीले पाए जाते हैं, जिन्हें स्थानीय भाषा में धोरे कहते हैं। रेत के टीले या धोरों को बालों का स्तूप कहते हैं और बालों का स्तूपों के तीन प्रकार हैं। पहला है वो है बरखान या बरछान, जिसकी आकृति अर्धचंद्राकार होती है और सर्वाधिक बरखान चूरू और इसके अलावा बीकानेर व जैसलमेर जिलों में पाए जाते हैं। दूसरा है वह अनुप्रस्थ बालू का स्तूप। अनुप्रस्थ बालू का स्तूप ये सर्वाधिक बीकानेर में है, इसके अलावा जैसलमेर व जोधपुर में भी पाए जाते हैं। तीसरा है दोस्तों वो है रेखीय बालू का स्तूप या पवनानुवर्ती बालू का स्तूप, जो सर्वाधिक जैसलमेर में है और इसके अलावा बाड़मेर में पाए जाते हैं। मरुस्थल के प्रकार, मरुस्थल के प्रकार यानी मरुस्थल तीन प्रकार के होते हैं। इर्ग जो जो होता है बालू का युक्त मरुस्थल, दूसरा है हमादा जो चट्टान युक्त मरुस्थल होता है, और तीसरा है रेग जो बा, बालू व चट्टानों का मिश्रण पाया जाता है।
दोस्तों बालू का स्तूप मुक्त क्षेत्र जैसलमेर के पोखरण से लेकर फलोदी जोधपुर के मध्य का क्षेत्र बालू का स्तूप मुक्त क्षेत्र कहते हैं। इसे हमादा भी कहा जाता है। थार का गड़ा चंदन नलकूप जैसलमेर के पूर्वी भाग में या चंदन नलकूप को मीठे पानी के लिए कहा जाता है। जालोर जिले के सिवाना पर्वतीय क्षेत्र में स्थित गोलाकार पहाड़ियों को छप्पन की पहाड़ियाँ या नाकोड़ा पर्वत कहा जाता है। दोस्तों दूसरा है अर्ध शुष्क रेतीला मैदान। तो अर्ध शुष्क रेतीला मैदान औसत वार्षिक वर्षा पचास सेंटीमीटर होती है और इसे निम्न भागों में बांटा गया। तो कौन कौन से भाग है? तो पहला है गग्गर का मैदान। गग्गर का मैदान गंगानगर और हनुमानगढ़ जहाँ पर गग्गर नदी बहती है, गग्गर नदी के पाट को नाली कहते हैं। शेखावाटी प्रदेश, शेखावाटी प्रदेश सीकर, चूरू व झुंझुनू, यहाँ पर कच्चे कुओं का जोड़, यहाँ पर कच्चे कुओं को जोड़ कहते हैं। तीसरा नागौर उच्च क्षेत्र, इस क्षेत्र में सर्वाधिक लवणीय एवं फ्लोराइड युक्त पानी मिलता है, इसलिए इसे राजस्थान की कुबड़ी पट्टी भी कहते हैं। यहाँ पर नमक बनाया जाता है। दोस्तों अगला है लूणी नदी का मैदान। लूणी नदी का मतलब पाली, जालोर, बाड़मेर, सिरोही आदा। यहाँ पर लूनी और उसकी सहायक नदी बाडी, सुकड़ी, जवाई और सांगी बहती है। अगला है वह यहाँ विश्व का सबसे घना आबाद मरुस्थल है और इसमें सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। थार पाकर जो पाक जिले के नाम पर है, इस रेगिस्तान का नाम थार पड़ा है। अगला है बालू का स्तूप के मध्य निम्न भूमि जहाँ वर्षा जल पर वर्षा जल भर जाने के वजह से दलदल या अस्थायी झील बन जाती है, इसे रन या टाट कहते हैं। यानी बालू का स्तूप के मध्य निम्न स्थित निम्न भूमि जहाँ वर्षा जल भर जाने से दलदल या अस्थायी झील बन जाती है, उसे रन या टाट कहते हैं। तो ये दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, रन या टाट किसे कहते हैं? तो रन या टाट है बालू का स्तूप के मध्य स्थित निम्न भूमि जहाँ वर्षा जल भर जाने के कारण दलदल या अस्थायी झील बन जाती है, उसे रन या टाट कहते हैं। दोस्तों अगला है अरावली पर्वतीय प्रदेश। अरावली पर्वतीय प्रदेश यह राजस्थान के 9.3 प्रतिशत भूभाग पर फैली है और इसका विस्तार राजस्थान के 11 जिलों में है और यह विश्व का सबसे प्राचीन वलित पर्वतमालाओं में से एक है। इसका उद्गम उद्गम हुआ प्रे प्री कैम्ब्रियन काल में और का, कालों का विभाजन प्री कैम्ब्रियन, कैम्ब्रियन काल व टर्सरी काल। हिमालय का उद्भव टर्सरी काल में हुआ अर्थात अरावली के बाद। अरावली पर्वतमाला खेड़, बर्मा, पालपुर, गुजरात से दिल्ली तक यानी कि छह सौ बानवे किलोमीटर तक फैली हुई है। राजस्थान में इसकी लंबाई सिरोही से झुंझुनू तक 550 किलोमीटर, अरावली पर्वत प्रदेश में 17 परसेंट आबादी रहती है। अरावली की समुद्र तल से ऊंचाई 930 मीटर है और राजस्थान में इसकी दिशा दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व की ओर है। अगला है वो है सर्वाधिक विस्तार उदयपुर व न्यूनतम विस्तार अजमेर में है, यानी कि सर्वाधिक यानी अरावली प्रदेश का सर्वाधिक विस्तार वो है उदयपुर में तथा न्यूनतम विस्तार है वो अजमेर में है। सिरोही में अरावली की सबसे ऊंची चोटियाँ स्थित है, यानी कि ये क्वेश्चन बनता है कि अरावली की सबसे ऊंची चोटियाँ कौन से जिले में स्थित है, तो सिरोही में।
दोस्तों अगला है राजस्थान में अरावली जलवायु नियंत्रण का कार्य करती है, क्योंकि दक्षिणी पूर्वी मानसूनी हवा मानसूनी हवाओं कच्छ की खाड़ी से आने वाले मानसून के समांतरण समानांतर होने के कारण राजस्थान में वर्षा नहीं होती, किंतु बंगाल की खाड़ी से आने वाले मानसूनी पवनों से यह पूर्वी राजस्थान में वर्षा कराने में सहायक है। दोस्तों आगे है अरावली के सारे सारे भारतीय महान जल विभाजक रेखा गुजरती है, जो कि राजस्थान के समस्त नदियों को दो भागों में बांटती है। इसके पूर्व से निकलने वाली नदियां अपना जल बंगाल की खाड़ी में और पश्चिम की ओर से निकलने वाली नदियां अरब सागर में अपना पानी गिरता है। दोस्तों अरावली पर्वतमाला में कुछ दर्रे पाए जाते हैं जिन्हें स्थानीय भाषा में नाल कहते हैं, जो निम्न है। अब दर्रे कौन कौन से हैं? पहला है सांभर नाल जो कि जयपुर में है, दूसरा है देसूरी नाल जो पाली जिले में है, दूसरा है तीसरा है कचडाली नाल जो अजमेर में है, चौथा है स्वरूपा स्वरूपा गाड़ नाल वह यह भी अजमेर में है, पीपली नाल यह भी अजमेर में है, उदावरी नाल यह भी अजमेर में है, और सूरागाड़ नाल जो कि उदयपुर में है, हाथी नाल यह उदयपुर में है, केवड़ा का नाल यह भी उदयपुर में है। अरावली की प्रमुख चोटियाँ, अरावली की प्रमुख चोटियाँ गुरु शिखर यानी कि फर्स्ट है वो गुरु शिखर है जो सिरोही में स्थित है, जिसकी ऊंचाई है सत्रह सौ बाईस मीटर। दूसरी सबसे ऊंची चोटी है वो सिरोही जो कि जिसकी ऊंचाई है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। शहर जो कि सिरोही में है, यानी दूसरी सबसे ऊंची चोटी शहर है जो कि सिरोही में है और इसकी ऊंचाई है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। तीसरी ऊंची चोटी है जरगा जो कि उदयपुर में है और इसकी ऊंचाई चौदह सौ इकतीस मीटर है। चौथी सबसे ऊंची चोटी है अचलगढ़ सिरोही में जो कि सिरोही में है और इसकी ऊंचाई तेरह सौ अस्सी मीटर है। मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी तारागढ़ अजमेर आठ सौ तिहत्तर मीटर है, जिसकी ऊंचाई आठ सौ तिहत्तर मीटर है। उत्तरी अरावली की सबसे ऊंची चोटी रघुनाथगढ़ सीकर यानी एक हज़ार पचपन मीटर इसकी ऊंचाई है। अरावली पर्वतीय प्रदेश में स्थानांतरित कृषि को वालरा पहाड़ी ढालना पर चिमाता पहाड़ी क्षेत्रों की ऊपरी भूमि पर कृषि की जाती है। मैदानी भागों में होने वाली कृषि को दजिया कहते हैं और अरावली पर्वतमाला गोडावना लैंड का हिस्सा है। अरावली पश्चिमी रेतीले मैदान के पूर्व में पूर्व में बढ़ने से रोकती है, यानी अरावली जो पर्वतमाला है वो पश्चिमी रेतीले मैदान को पूर्व में बढ़ने से रोकती है। हिमालय से लेकर नीलगिरी तक भारत में सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है और गुरु शिखर को कर्नल टोड ने संतों का शिखर कहा है। अरा अरावली क्वार्ट्ज जॉइंट व ग्रेनाइट चट्टानों के अवशेष हैं और राजस्थान में पश्चिम तथा राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार उड़िया का पठार सिरोही में है, यानी राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार उड़िया का पठार है जो कि सिरोही जिले में स्थित है। अगला है राजस्थान में राजस्थान को चार भागों में बांटा गया है, जैसे पहला है उत्तरी पूर्व पहाड़ी पहाड़ी क्षेत्र, मध्य अरावली प्रदेश और तीसरा है मेवाड़ की पहाड़ियाँ व भोराट का पठार या चौथा हम कह सकते हैं जिसे आबू पर्वत खंड।
तो पहला है उत्तरी पूर्व पहाड़ी पहाड़ी प्रदेश, इसमें अलवर व जयपुर क्षेत्र के पहाड़ियों को शामिल किया जाता है। तो पहला है बैरांच या बैरठ, अलवर, खो व बाबाई जयपुर में। दूसरा है मध्य अरावली प्रदेश, अजमेर व सांभर जयपुर की पहाड़ियों को शामिल किया गया है, यानी मध्य अरावली प्रदेश में अजमेर व सांभर व जयपुर की पहाड़ियों को शामिल किया गया है। मेरवाड़ा, मारवाड़ की पहाड़ियाँ अजमेर जो मारवाड़ के मैदान को मेवाड़ के पठार से अलग करती है। मध्य अरावली की पहाड़ियाँ में सर्वोच्च शिखर तारागढ़ अजमेर आठ सौ तिहत्तर मीटर जिसकी ऊंचाई है। अजमेर जिले के पश्चिम में नाग पहाड़ियाँ हैं जहाँ से लूनी नदी निकलती है। उसके बाद मारवाड़ की पहाड़ियाँ का दक्षिण दक्षिण छोर कुकरा की पहाड़ियाँ कहलाती है, जो मेरवाड़ की पहाड़ियों को मेवाड़ की पहाड़ियों से जोड़ती है। अगला है गोरम घाट। गोरम घाट व खामली घाट दर्रे राजसमंद में है और जोधपुर उदयपुर रेल मार्ग पर स्थित है। यह दर्रा मारवाड़ जंक्शन पाली को आमेट राजस्थान से जोड़ता है। उसके बाद बर दर्रा पाली में है। यह ब्यावर को बर पाली से जोड़ता है और ब्यावर की ओर से जयपुर, कोटा, अजमेर और बर की और ओर से जोधपुर, पाली और सिरोही को जोड़ता है। मध्य अरावली प्रदेश में सांभर की पहाड़ियाँ, मेरवाड़ा की पहाड़ियाँ की कुकरा की पहाड़ियाँ, अजमेर। अन्य अन्य में आती है आपके मुकुंदवाड़ा की पहाड़ी, कोटा व जाला के बीच, यानी कोटा व झालावाड़ के बीच। हर्ष की पहाड़ी, यह सीकर में जीण माता का मंदिर है यहाँ पर। उसके बाद है सुंडा की पहाड़ी, सुंडा की पहाड़ी भीनमाल जालोर सुंडा माता का मंदिर है। मालानी पर्वत श्रृंखला जालोर व बालोतरा के मध्य में है और महेश पठार जो चित्तौड़गढ़ में है। गिरवा की पहाड़ियाँ उदयपुर तस्तरीनुमा है और आडावाला पर्वत जो कि बूंदी में है, रघुनाथ पर्वत जो कि सीकर में है। तीसरा मेवाड़ की पहाड़ियाँ भोराट का पठार, इसका विस्तार उदयपुर, राजसमंद, पाली, भीलवाड़ा व चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर में है। उदयपुर के चारों ओर तस्तीनुमा पहाड़ियाँ हैं जिन्हें स्थानीय भाषा में गिरवा कहा, कहा जाता है। यह कुंभलगढ़ राजसमंद जो राजसमंद में है से गोगुंदा उदयपुर तक बोराट का पठार 600 किलोमीटर ऊंचा है। निर्जन पहाड़ियों का ऊंचा टीले नुमा भूभाग को पिंडमांट मैदान कहते हैं और ये देवगढ़ राजसमंद में है, यानी कि पिडमांट, पिडमांट है जो देवगढ़ राजसमंद में है। उसके बाद है देसुरी नाल दर्रो पाली में है जो देसरी पाली को चारभुजा राजसमंद से जोड़ता है। उसके बाद है हाथीनुमा की नाल, हाथीनुमा की नाल दर्रा सिरोही में है और ये सिरोही को गोगुंदा उदयपुर से जोड़ता है। अगला है मेवाड़ की पहाड़ियों की प्रमुख चोटियाँ जरगा, रागा, सायरा, गोगुंदा, ये सभी उदयपुर में है। उसके बाद पूरी सिरोही में उबड़ खाबड़ पहाड़ियों को भाकर कहते हैं, यानी भाकर किसे कहते हैं तो भाकर है उबड़ खाबड़ पहाड़ियों। पूर्व पूर्वी सिरोही की उबड़ खाबड़ पहाड़ियों को भाकर कहा जाता है। उदयपुर के उत्तरी पूर्व में स्थित कम ऊंची पहाड़ियों को मगरा कहा जाता है, यानी भा, भाकर मगरा, ये दोनों आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है क्योंकि यह परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। राजसमंद झील के पूर्वी पूर्व में जो कटा फटा पठार लसाड़िया का पठार है, यानी लसाड़िया का पठार राजसमंद झील के पूर्व में जो कटा फटा पठार है वह लसड़िया का पठार कहलाता है। उसके बाद है आबू पर्वत श्रेणी। अरावली का सबसे ऊंचा क्षेत्र आबू पर्वत क्षेत्र है। पहला है गुरु शिखर, शेर, अचलगढ़ यहाँ की चोटियाँ हैं और आबू पर्वत पर राजस्थान का सबसे ऊंचा नगर माउंट आबू है जो 1200 मीटर पर स्थित है। तीसरा है राजस्थान का पूर्वी मैदानी भाग। तो राजस्थान का पूर्वी मैदान ये राजस्थान के कुल भूभाग का तेईस पॉइंट तीन प्रतिशत हिस्सा है। इस मैदान का निर्माण माही, बनास, बाणगंगा नदियों से हुआ है और थर्टी नाइन प्रतिशत यानी उनचालीस प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है और जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है। यानी जनसंख्या सर्वाधिक, जनसंख्या का सर्वाधिक घनत्व है वो राजस्थान के पूर्वी मैदानी भाग में है। इस मैदान का ढाल मुख्य रूप से दक्षिणी उत्तर, दक्षिण उत्तर, दक्षिण उत्तर व पश्चिम पूर्व की ओर है और यह उत्तरी पूर्व व दक्षिणी पूर्वी भागों में विस्तृत है। राजस्थान का सबसे उपजाऊ क्षेत्र है, यानी कि यह राजस्थान का सबसे उपजाऊ क्षेत्र है। यहाँ पर दोमट व जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है और आर्द्र जलवायु पाई जाती है, यानी राजस्थान का पूर्वी मैदानी भाग है वहाँ पर आर्द्र जलवायु पाई जाती है। पूर्वी मैदान को चार भागों में बांटा गया है। यानी पहला है चंबल बेसिन, यह क्षेत्र धौल, करौली, सवाई, तो सवाई माधोपुर, टोंक व कोटा से मिलकर बना है और यहाँ पर नवीन कांप मिट्टी मिलती है, यानी यहाँ पर नवीन कांप मिट्टी मिलती है। दूसरा है चंबल नदी द्वारा किए गए अवनालिका अपरदन से निर्मित खंडों को चंबल की बीहड़ कहते हैं और ये बेसिन चंबल की सहायक नदियाँ आहू, काली सिंध, परवर, पार्वती आदि के द्वारा निर्मित है। उसके बाद है बनास बेसिन। तो दोस्तों बनास बेसिन है, बनास ये क्षेत्र राजसमंद, भीलवाड़ा, टोंक और चित्तौड़गढ़, अजमेर से मिलकर बना हुआ है और ये बेसिन चंबल की सहायक नदियों द्वारा निर्मित है। बनास बेसिन की उत्तरी सीमा अरावली पर्वतमाला द्वारा और दक्षिणी सीमा चंबल बेसिन द्वारा निर्मित है। बनास की सहायक नदियाँ कौन कौन सी है? तो बनास, बनास की सहायक नदियाँ कोठारी, मेनाल, डाई, रमरी आदि से निर्मित है। उसके बाद है माही बेसिन। ये क्षेत्र प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, दक्षिण पूर्व उदयपुर में फैला हुआ है और प्रतापगढ़ में बांसवाड़ा के मध्य छप्पन गाँव के समूह को छप्पन का मैदान कहते हैं। और ये बेसिन कर्क रेखा को दो बार काटता है। तो ये प्रश्न बनता है कि कर्क रेखा को दो बार काटने वाला कौन सा बेसिन है? तो माही बेसिन है, वो कर्क रेखा को दो बार काटता है। बाणगंगा बेसिन, बाणगंगा बेसिन ये क्षेत्र भरतपुर, दौसा व जयपुर के दक्षिणी भाग से बना है और इस बेसिन में बाणगंगा यानी अर्जुन गंगा बहती है। दोस्तों अगला है वो है दक्षिणी पूर्व हाडौती का पठार। दोस्तों ये राजस्थान के 6.3 प्रतिशत भूभाग पर विस्तृत है और ये ज्वालामुखी द्वारा निर्मित दक्कन का पठार का उत्तरी हिस्सा है। यह पठार कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ यानी हाड़ौती में फैला है।
यहाँ पर सिंचाई तालाबों द्वारा की जाती है। दोस्तों यहाँ पर जहाँ सिंचाई है वो तालाबों द्वारा की जाती है, यानी यह महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर विंध्याचल व अरावली पर्वतमाला पर्वतमाला के मध्य है और इसे संक्रांति प्रदेश भी कहा जाता है। दोस्तों इसे राजस्थान में सर्वाधिक नदियों वाला क्षेत्र भी कहा जाता है, जैसे चंबल, पार्वती, काली सिंध, परवन और वह आव नदी यहाँ पर बहती है। ऊपर ऊपर माला का पठार यानी मसौरगढ़ चित्तौड़गढ़ से भैंस रोड भैंसौरगढ़ चित्तौड़गढ़ में बिजोलिया भीलवाड़ा तक विस्तृत है, यानी ऊपर माला का पठार भैंसौरगढ़ चित्तौड़गढ़ से लेकर बिजोलिया भीलवाड़ा तक विस्तृत है। यह पठार अरावली और विंध्याचल पर्वतमाला को जोड़ता है और यहाँ पर काली उपजाऊ मिट्टी यानी ज्वाला ज्वालामुखी द्वारा निर्मित है, वो पाई जाती है और यहाँ की जलवायु है वो अति आर्द्र है। और यहाँ पर फसलें कौन कौन सी बोई जाती है तो कपास, गन्ना, अफीम, तंबाकू, धनिया, मेथी आदि यहाँ पर प्रमुख फसलें बोई जाती है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, वन्दे मातरम।